आप लोगों का माया ग्राफिक्स में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को जिसे भी आपको इदर दिख रहा है इसका फोटोशॉप का डिस्प्ले कैसे चेंज करना है उसके बारे में बता रहा हूं अभी इसमें देखो यह आपको टूल्स का है बहुत छोटे लग रहा है और मेनु बार तो आप पढ़ी ही ने सकते उतना चोटा लग रहा है तो इसको सब कैसे चेंज करना है वो बता रहा हूं और प्रॉपर्टी बार भी चेंज हो जाएगा तो इसको कैसे चेंज करना है उसके बारे में बताता हूं अभी यह तो ओपन हुआ अभी ऋपन है वह सौ्फ्टोर अभी इसको एक बार करके ओपन करेंगे अभी इसको क्लोश करके रिफ्रेश करके और एक बार इसको क्या ऐसे डबल कलिक करता हूं अब यह क्या फोटोशॉप का जो ओपनिंग विंडो है वह थोड़ा बहुत छोटा लग रहा है ओके सो अभी यह ओपन हो गया अभी इधर भी यह भी बताया मैं आपको यह भी बहुत छोटा लग रहा है सो इसको चेंड करने के लिए अभी क्या करता हूं मैं एडिट में जाना है एडिट में आके आप क्या करो इदर इसमें नीचे आजो प्रिफरेंस करके हैं इसमें आता हूं प्रिफरेंस में आता हूं इसमें आके आपको जन्रल में आना है इधर जन्रल में आने के बाद इंट लार्ज करने के बाद इसको क्या है क्लोस करता हूं इसको क्लोस करने के बाद अभी क्या है इसको एक बार रिफ्रेश किया तो अब यह जो आई設 है icon पर mouse को right-click करना है icon के उपर mouse को right-click करो और right-click करके properties करके है इसमें click करना है so अभी यह क्या आया Photoshop CC का यह properties आ गया so इसमें क्या है compatibility करके है इधर आना है इस tab में आना है इस tab में आके आप क्या करो भी change high dpi settings करके है change high dpi settings करके है dpi बोले तो क्या है dots per inch है इसको यह click करता हूं click करने के बाद अभी इधर आपको क्या है overhead high dpi scaling behavior करके है इसको active करना है इसको active करने के बाद अभी यह क्या है application करके है इसको आप क्या करो system कर लेता हूं कि जो अप्लिकेशन था उसको मैं अभी सिस्टिम बोल देता हूं सिस्टिम बोलने के बाद स्कूच बोल दो है इसे भी क्या है इसको उप्त बेदे के बाद इसको आपटाइ करना हो गया इसका मतलब क्या है अंदर टूर्स मेन्यू बार और जो प्रॉपर्टी बार है सब बड़े हो गए इधर आपको फुल क्लियर ली दिखाए दे रहा है भी आसानी से आप क्या है इधर पढ़ सकते हैं इसको मैं डबल लाइन कर लेता हूं अभी देखो आसानी से आप ट चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद